क्या आप जानते हैं कि हमारे देश में टूरल जन्ध संक्या में से 25 करोर मतलब 21% किशोर अवस्ता के लड़के और लड़किया हैं और इन में से 47% किशोर अवस्ता की संक्या है माई कब जो महीना होता है उसको हम Teenage Pregnancy Prevention Month कहते हैं नमश्कार मैं Dr. शीतल दयाल मैं एक प्राक्टर सिंग गाइनेकॉलिजिस्ट हूँ इतार्सी नर्मदापुरम में May 6 को National Teen Pregnancy Prevention Day के तौर पे मनाया जाता है लेकिन क्यों? ताकि हम आम जनता को Teenage Pregnancy के बारे में जागरत कर पाए So what is Teenage Pregnancy? Pregnancy जब 19 वर्ष या उससे कम में होती है उसको Teenage Pregnancy कहते हैं क्या आँ जानते हैं कि इंडिया में हर साल जितना percentage pregnancies होती है yearly उसमें से 9% Adolescent Teenage Pregnancy होती है मतलब 15-19 साल के बीच में Pregnancy होती मतलब उस उमर में जहां पे एक बच्ची को या लड़की को अपना education देखना है अपना working देखना है उसमें वो burden हो जाती है Pregnancy और एक पच्चे की responsibility के साथ अब तेखते हैं कि Teenage Pregnancy की causes क्या होते हैं अक्सन यह accidental हो रही है क्योंकि safe sex practices के बारे में उनको पता ही नहीं होता Child marriage abolish होने के बावजूत बहुत सारे states आज भी Child Marriage Act को follow नहीं करते हैं and child marriages practices अभी भी लागू है Third, forceful intercourse and sexual abuse अब देखने है Teen Pregnancy के क्या असर होते हैं मां पे और बच्चे पे There is an increased incidence of preeclampsia मतलब pregnancy में BP high होना इसलिए यह automatically highest category pregnancies में आ जाते हैं Incidence of anemia, खून की कमी होना Unsafe abortions Abortions अगर सही तरीके से नहीं किया गया हो या सही center पे नहीं किया गया हो या gynecologist के बारा नहीं किया गया हो तो uterus में infection and blood में infection हो सकता है जिससे इनको जान की खतरा हो सकता है अब baby पे क्या असर होते हैं Babies premature पैदा होते हैं क्योंके वो premature होते हैं वो low birth weight के पैदा होते हैं और still born babies बहुत common हैं यह वो risk factors हैं जो हम physically treat कर सकते हैं लेकिन psychologically इन पे क्या बीटती हैं चलिए देखते हैं अक्सर यह बच्चे डरे हुए होते हैं और यह information share करने से डरते हैं कि वो pregnant है अगर यह बच्चे share नहीं करते हैं तो वो depressed हो जाते हैं अगर वो अपना बच्चा नहीं रखना चाहते हैं तो वो ऐसे दरिये ढूंड लेते हैं जिसको हम unsafe abortions कहते हैं और जिससे शायद गर्बबात के बाद वो कभी आगे माही नहीं बन पाएं इन सब के साथ साथ वो school छोड़ देते हैं education college छोड़ देते हैं तो all-round socio-economic status change नहीं हो पाता है और सबसे important बात boys of single parenting so obviously एक 15-19 साल की बच्ची इतना important decision life के अकेले कैसे ले पाएगी मेरे 15 years के practice में 8RC में बहुत सारे team pregnancies आये लेकिन मैंने शायदी कभी ऐसा तेखा हो के उस लड़का और लड़की की शादी हुई हो क्योंकि अधिकतर ये sexual assault के नतीजे होते हैं अगर इन लोगों को adoption करवाना भी है उनको ये समझ में नहीं आता है कि वो कौन सी route में जाए इसलिए ये awareness program है ताकि इन लोगों को समझाया जा सके कि teenage pregnancy prevention ही important है लेकिन अगर teenage pregnancy हो भी जाती है there are ways to deal with it तो अब देखते हैं कि teenage pregnancy prevention में क्या क्या आता है सबसे पहले encouraging abstinence schools में ये सिखाया जाना चाहिए sex education के द्वारा कि abstinence is the only way in which teenage pregnancy or any pregnancy can be prevented अब sex education schools के curriculum में included होना चाहिए वो इसलिए होना चाहिए क्योंकि आते हैं बच्चे अपने माभाब के साथ ने खुल के नहीं पोच सकते हैं वो teachers के द्वारा अपने doubts clear कर सकते हैं planning the consequences अगर फिर भी sexual activity ये बच्चे जल्दी शुरू करते हैं तो उनकी consequences क्या होते हैं consequences of pregnancy क्या होता है consequences of abortion क्या होता है इन सब चीजों को sex education में सिखाया जाता है most importantly early sexual life में HIV infection sexually transmitted diseases or human papillomavirus HPV infections commonly transmit होते हैं HPV infections आगे जाके genital cancers both in boys and girls में बदल सकता है और ये सब जानकारी इसे ही important है ताकि वो एक informed decision ले अगर वो sexual activity फिर भी initiate करना चाहते हैं तो they have to be taught about contraceptive methods contraceptive methods for the girls are the most commonly is oral contraceptive pills and for the boys is barrier method which is condoms अगर आप कोई भी gynecologist से पूछेंगे कि सबसे best contraceptive method कौजा है तो अधिकतर gynecologist oral contraceptive pills बोलेंगे क्योंकि उसमें pregnancy होने के rates बहुती कम है लेकिन इस teenage pregnancy prevention के awareness में I would definitely stress upon condoms because an adolescent group के होता है जिसमें casual sex is very common and जब कोई partner long standing नहीं होता है तो condom will be a better mode of contraception क्योंकि इससे sexually transmitted diseases भी prevent हो सकता है apart from pregnancy but ये सारा information sex education के द्वारा बच्चों को दिया जाना चाहिए सही समय पर अब देखते हैं सरकार इस adolescent age group को help कैसे करता है Ministry of Health and Family Welfare ने दो missions launch किये हैं सबसे पहले राश्टर किशोर Swaast कारिक्र this was launched on 7th of January 2014 to reach out 253 million adolescents, male and female rural and urban, married or unmarried apart from राश्टर किशोर Swaast कारिक्र the ministry has also launched School Health and Wellness Programme this is a component of Aishman Bharat Programme which was launched in February 2020 and is being implemented in government and government aided schools in districts two teachers preferably one may and one female in every school is designated as a health and wellness ambassadors and they will be trained to transect with the school children, health promotion and disease prevention इन websites के link दिये गए है अगर कभी आपको जरद पढ़ती है तो आप यहां पे contact कर सकते है Now what we can do to break the stigma आज आप इस वीडियो के बाद सोच रहे होंगे कि क्या अब हमें अपने बच्चों के साथ बैट के सेक्स education के बारे में बात करनी पड़ेगी क्यूंकि हमारे जमाने में किसी ने तो ऐसा हमें बिठा के तो समझाया नहीं अब माहौल बदल चुका है अब हमारे साथ साथ हमारे बच्चे भी डिजिटल वर्ल्ड में कदम रख चुके हैं जिसके कारण इंटरनेट के कारण उनका exposure अच्छी चीज और बुरी चीज दोनों information उनके पास है अब इस information को कैसे समझना है कभ यूज करना है यह मदर हमें घर पे और स्कूल में teachers को इनको समझाना पड़ेगा अगर उनको सही first-handed information मिलता है then they will be more responsible in their lives to take their decisions अगर हम उनको inform नहीं करते हैं के these are the practices, these are the options and life के हर mode पे एक priority होती है and maybe in this time or part of your life this should not be your priority अगर हम माबाप को के यह चीज अपने बच्चों को नहीं समझाएंगे तो फिर आगे जब उनको परिशानी होगी तो ultimately हमें ही परिशानी होगी we must break the taboo that we keep with regard to sex education schools में भी अपने curriculum को change करना पड़ेगा और उसमें sex education उनको लाना पड़ेगा counselors उनको रखना पड़ेगा ताकि जो बच्चे अपने माबाप के साथ openly deal नहीं कर पाते हैं या explain नहीं कर पाते हैं उनके doubts और उनके confusions वो एक counselor के साथ बैठके इन चीजों को वो discuss कर पाएं ताकि वो depression और stress के साथ ज्यादा परिशान ना हो आखिर में ये adolescence ही हमारे देश के युवा है और इनके choices के अनुसार ही हमारा देश भी आगे बतलेगा इसलिए मैं चाहती हूँ कि आप इस video को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि और माबाप sex education के बारे में समझें और अपने बच्चों को इसके प्रती जागूत करें धन्यवाद